अस्सलाम वालेकुम, आज हम चिकन डोनट्स बनाएंगे, हम आपको इन्हें स्टोर करने का तरीका भी बताएंगे, किस तरह आप फ्रीजर में इन्हें स्टोर करें सबसे पहले हमें बॉनलेस चिकन ले लेना है, जिसे हमने अच्छी तरह से धोया है, और फिर सुखाया भी है, यह जरूरी है कि आप चिकन को सुखाएं, इसमें पानी ना रहने दें, हमने 200 ग्राम बॉनलेस चिकन यूज किया है, चिकन को हमने चौपर में डाल दिया है, हम इ इसे इस तरह से काट लिया है दो ब्रैड की स्लाइस है कि हमने यहां पर दो चोटी स्लाइस यूज की है जिसके हमने साइड के एज जिस निकाल लिये हैं अगर आप बड़ी स्लाइस यूज कर रहे हैं तो एक करें थुड़ा नमक एक टी posição अद्रकलसन का पेस्टूटीवी लाल मिर्चे यह एक टी ऑन भरकर यूस किया है हमने गाली मिर्च का पाउडर यह भी एक टीvärर कर लिगे हमने यहाँ पर एक छोटी साइस का आलू ले लिया है जिसे हमने बॉयल कर लिया है इसे भी हम इस तरह से तोड़ कर डाल देंगे हम इसे बिल्कुल बारीक सा ग्राइंड कर लेंगे अच्छी तरह से हमने बिल्कुल बारीक सा इसे ग्राइंड कर लिया है हम इसे एक अलग बोल में निकाल लेंगे दोस्तों मेरी आपसे ये गुजारेश है कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस बेल बटन को भी याद से दबा दें जब आप इस बेल बटन को दबाएंगे तो आपको तीन ओप्शन्स मिलेंगे अगर आप आप मेरे सारे नोटिफिकेशन्स नहीं मिलेंगे तो ध्लान रहे आप इसे निकाल लिया है अच्छी तरह से ये बारिक हो गया है आप देख सकते हैं इसका टेक्स्चर किस तरह है बस ऐसा ही टेक्स्चर चाहिए हमें यह ज्यादा hard भी नहीं है और ज्यादा नरम भी नहीं है हम 10 मिनिट के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे तो यह अच्छी तरह सेट हो जाएगा और इसे बनाने में हमें आसानी होगी दोनट के मिक्सचर को हमने फ्रिज से बाहर निकाल दिया है यह बहुत अच्छी तरह सेट हो गया है हातों को हमने क्रीस कर लिया है ओईल लगा कर हम एक बड़ी साइस का बॉल यूज करेंगे हम जो डोनट मिलते हैं बाहर उसी साइस का डोनट बनाएंगे वैसे आपके उपर भी यह साइस डिपेंड होती है आप चितनी चाहे उतने बड़े बनाएं या चोटे बनाएं इस तरह से हाथों से हम फ्लैट कर लेंगे ध्यान रहे हमें इने थोड़ा मोटा रखना है पतला ने करना कटलेट की तरह बस इतना मोटा रखेंगे हम इसे किसी भी चीज के कैप से कवर से हम इसके बीच में होल बना लेंगे यूँ इस तरह से इस पर हम दबादेंगे और फिर इसे टर्न कर लेंगे यूँ इस तरह से थोड़ा हम इसे शेप दे देंगे अच्छी तरह चिकन डोनट बन करके तयार है सबसे पहले हम इने अंडो में डिप करेंगे हमने यहाँ पर थोड़ा नमक डाल कर एक अंडा बीट कर लिया है अच्छी तरह से अंडे में डिप करके हम इस तरह से जो एकसेस है वो निकाल लेंगे फिर हम इने ब्रेट क्रम्स में डालेंगे यह Panco Breadcrumbs है, यह हमने घर पर बनाए है, इसका वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं, और इसका लिंक उपर आए बेटन पर हमने दिया है, आप देख सकते हैं कि यह Breadcrumbs कुछ अलग है, जो हम हमेशा इस्तमाल करते हैं, उससे अलग है, यह Breadcrumbs लगा कर आप कोई भी इतने चिकन के बैटर में हमने ये साइज के 6 चिकन डोनट्स बना करके तयार कर लिए हैं अगर आप चिकन डोनट्स को स्टोर करना चाहते हैं तो किसी कंटेनर में इस तरह से डोनट्स को स्टोर करें इसे एक के उपर रेकना रखें, अगर आप इसके उपर रखना चाहते हैं, तो पहले एक पाचमेंट पेपर, बटर पेपर या प्लास्टिक कुछ भी उपर रखें, फिर उसके उपर और चिकन डोनट्स रखें, इस तरह से जितना बड़ा आपका कंटेनर है, उतने आप डोन कर दो दो खिए पाचमें, झालबस, बड़ाई पाचमें तो जबाखने आपका कंटे प्लास्त, तका बभी अड़गें, इसके एक कर्णावादागरें, झालबस, तकत्का क्थारीं, बभी दुपने बड़गें, जबस्तुम्तुषण आपका हुए जब आपक्यागें, औ झाल झाल